Hello friends, welcome to Talent Craft. आज के सेशन में मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डीसी मोटर को ऑपरेट करके बताऊंगा। एंड सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, हम डीसी मोटर को एज अ dc generator कैसे बना सकते हैं, जिसका यूज हम फ्री इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन या विंड मिल जैसे प्रोजेक्ट बनाने में यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि टोटल ग्यारह डिफरेंट टाइप के डीसी मोटर है। पहले मैं फर्स्ट मोटर से स्टार्ट करता हूँ। ये एक छोटी सी मोटर है जिसमें दो वायर टर्मिनल हैं। Same as it is second motor में भी टू वायर टर्मिनल्स अवेलेबल हैं। इन शॉर्ट, सारे डीसी motors में टू वायर टर्मिनल्स ही होते हैं। ये वाली डीसी गियर मोटर है जो कि वन थाउजेंड आर पी एम की है, मीन्स ये motor one thousand rotation per minute rotate होगी। सेकेंड लास्ट मोटर की आर पी एम थ्री हंड्रेड है, मीन्स ये वाली मोटर एक मिनट में तीन सौ बार रोटेट होगी। Last one motor is of thirty R P M. ये साइड में मोटर है एंड ये साइड में गियर बॉक्स है। इसको हम इजीली रोटेट नहीं कर सकते, सो हम एक व्हील्स की हेल्प लेते हैं जो कि व्हील्स मोटर के शाफ्ट में कनेक्ट कर देंगे एंड उसके बाद व्हील की हेल्प से मोटर को मैनुअली रोटेट करेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारे पास इतने टाइप के डीसी मोटर हैं। अब मैं आपको नाइन वोल्ट बैटरी की हेल्प से मोटर को रन करके दिखाता हूँ। मेरे पास एक नाइन वोल्ट की बैटरी है एंड बैटरी कैप है। इसको मैं पहले मल्टीमीटर से चेक कर लूँगा। सो फ्रेंड्स, मैं एक स्मॉल ग्रीन प्रोपेलर को मोटर के शाफ्ट में कनेक्ट करके यूज़ करूँगा। अभी मैं स्मॉल मोटर्स को डुअल साइडेड टेप से फिक्स कर दूंगा, जिससे ये मोटर्स अपनी प्लेस से हिलेंगी नहीं। अब मैं बैटरी की हेल्प से मोटर को रन करूंगा वन बाय वन एंड आप देखोगे कि मोटर जब रन होती है तो प्रोपेलर भी रोटेट होता है। कुछ मोटर्स के शाफ्ट बहुत पतले हैं, वो आगे आपको एक मोटर में दिखेगा। इस मोटर के शाफ्ट बहुत पतला है जिसमें प्रोपेलर फिट नहीं होगा, सो मैं डुअल साइडेड टेप का यूज़ करूँगा।
ये वाली हमारी डीसी गियर मोटर है। इसका शाफ्ट का साइज़ प्रोपेलर के साथ फिक्स नहीं हो पाएगा, सो हम इसका ओपन शाफ्ट रोटेशन मूवमेंट देखेंगे और इसमें हमने पहले से ही व्हील फिक्स किया हुआ है। यहाँ पे मैं एक आपको इम्पोर्टेंट प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ कि जब हम मोटर को बैटरी के साथ कनेक्ट करके देखते हैं तो मोटर किसी भी वन डायरेक्शन में रोटेट होती है, बट अगर हमने मोटर को अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करवाना हो तो हमें बैटरी की सप्लाई को चेंज करना है। जस्ट सिंपल मीन्स अगर आप बैटरी के कनेक्शंस को चेंज करेंगे तो मोटर ऑटोमेटिकली दूसरे डायरेक्शन में रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगी। अब मैं आज के इस वीडियो का इम्पॉर्टेंट पार्ट बताने जा रहा हूँ, वो ये है कि हम डीसी मोटर को as a D C generator use कैसे कर सकते हैं। तो उसके प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने के लिए हम सारे डीसी मोटर में सिंगल सिंगल एलईडी कनेक्ट कर देंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो सारे डीसी मोटर में एलईडी कनेक्ट हो रहे हैं। अब हमें ये चेक करना है कि किस डीसी मोटर को हम as a D C generator use कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि सारे मोटर में एलईडी कनेक्ट हो चुके हैं। अब हमें ये चेक करना है कि किस किस डीसी मोटर को हम as a DC generator की तरह यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए हम दोबारा से एक प्रोपेलर लेते हैं जिसको मोटर के शाफ्ट में कनेक्ट कर देते हैं एंड बारी बारी से प्रोपेलर को manually clockwise and anti clockwise rotate करेंगे। अगर कोई एलईडी ऑन हो जाती है तो हमें पता चल जाएगा कि ये वाली डीसी मोटर को हम as a D C generator use कर सकते हैं। एंड जो D C motor as a generator की तरह वर्क नहीं करेगी उसे हम क्रॉस मार्क से मार्क कर देंगे। बट ये मोटर का शाफ्ट पतला है, सो हम इसे हाथ से ही रोटेट करेंगे। आप देखेंगे ये मोटर्स एलईडी को ऑन कर देती है, मीन्स ये D C motor as a D C generator की तरह वर्क कर सकती है। सेम एज it is बाकी के सारे मोटर्स की टेस्टिंग कर लेंगे। अगर हम मैनुअली उल्टा घुमाते हैं तो एलईडी के टर्मिनल्स को चेंज करना होगा जिससे एलईडी ऑन हो जाएगी। सेम एज it is बाकी के सारे मोटर्स की टेस्टिंग कर लेंगे एंड जो मोटर्स एलईडी को ऑन कर सकती है उस मोटर को हम राइट मार्क से डिनोट कर देंगे।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये डीसी मोटर भी एज अ dc generator की तरह वर्क कर सकती है। अब आते हैं डीसी गियर मोटर पे। इस मोटर के शाफ्ट में प्रोपेलर फिट नहीं होगा, सो हम इसे हाथ से ही रोटेट करेंगे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि ये मोटर बहुत ज़्यादा पावर जनरेट कर रही है। ये सेकंड लास्ट मोटर भी पावर जनरेट कर रही है। ये लास्ट वाली मोटर की आर पी एम ओनली thirty है, सो इसमें पहले के कंपेयर में ज़्यादा पावर जनरेट होगा, बट इसको रोटेट करना भी हार्ड है। सो फ्रेंड्स, सभी डीसी मोटर में से हमारे पास सिर्फ फाइव ऐसे डीसी मोटर हैं जो as a dc generator की तरह वर्क करते हैं। बाकी के मोटर सिर्फ एज अ डीसी मोटर की तरह ही वर्क करते हैं। अब इसका प्रिंसिपल देख लेते हैं कि कैसे D C motor as a D C generator की तरह वर्क हो करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो कि हमारे पास दो डीसी मोटर का डायग्राम है, दोनों मोटर सेम हैं। दोनों मोटर्स को हमने इनपुट एंड आउटपुट डिफाइन किया हुआ है। अगर हम मोटर के इनपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी देंगे तो वो मैकेनिकल एनर्जी आउटपुट में देगा, एंड अगर उसी मोटर के इनपुट में हमने मैकेनिकल एनर्जी दिया है तो आउटपुट में हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलेगा एंड वो एज अ जनरेटर की तरह वर्क होगा। ये प्रोसेस सिर्फ डीसी मोटर में ही होती है। अब इसका इंटरनल प्रिंसिपल देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो पैरामीटर हैं, एक है V means voltage and दूसरा है V B means back E M F. इस इसमें हमें दो कंडीशन मिलती है। फर्स्ट कंडीशन में अगर वोल्टेज बड़ा होता है बैक ई एम एफ से तो वो D C motor as a D C motor की तरह वर्क करेगी, एंड सेकंड कंडीशन में अगर बैक ई एम एफ बड़ा होता है वोल्टेज से तो वो D C motor as a generator की तरह वर्क कर सकती है। अब voltage and back E M F क्या होता है उसे हम समझ लेते हैं। ये है एक बैटरी एंड ये है एक डीसी मोटर। हमने डीसी मोटर का कनेक्शन बैटरी के साथ कर दिया है। तो यहाँ पे जो दो पॉइंट है जहाँ से दो वायर पास हो रहे हैं वहाँ से हमें वोल्टेज मिलता है, एंड मोटर के अंदर जो कॉइल होती है उस उसके कारण जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो है हमारा back E M F. So friends, आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हैं और हमारे चैनल Talent Craftz को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिएगा।